नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल constance Mind में। जैसा कि आप सभी जानते हैं, PHD की डेली नोटिफिकेशन हमारे चैनल पर मिलती है, साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। तो सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में है ही, आप लेना चाहो तो पेपर ले सकते हो। ये दो स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से न्यू नोटिफिकेशन है, उनको हम आपको दिखाएंगे। इसमें से एक kumaon University है जो कि कल उसका नोटिफिकेशन आया था और सिर्फ नोटिफिकेशन ही आया था, ब्रोशर वगैरह नहीं था। आज सारी डिटेल अवेलेबल है, सीट वगैरह सब कुछ, कैसे कौन एग्जाम्प्ट होगा, क्या एंट्रेंस एग्जाम कैसे होगा, सब कुछ ठीक है। तो यहाँ पर ये Application दोनों नेट JRF ओनली PG सभी के लिए हैं, आप इसको देख सकते हो। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। एक की डेट 30 जून है एंड एक आपका 12 जुलाई तक है, ठीक है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपके PHD एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए बढ़िया है, आप इसको ले सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, सभी सब्जेक्ट के साथ Research Methodology भी है और ये पीडीएफ फॉर्मेट में आप इसे डाउनलोड करके प्रिंट भी करा सकते हैं। और इसमें आपको कोई दिक्कत होती है तो वहाँ पर कॉन्टैक्ट डिटेल है, आप उससे हमें संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर ये यूनिवर्सिटी जो है वो है sanchi university, ये मध्य प्रदेश में है, एमपी स्टेट में। एंड यहाँ पर PHD admission 2023 का, 23-24 का फॉर्म बहुत पहले से चल रहा है, अप्रैल महीने से, बट इसकी लास्ट डेट एक्सटेंड हुई थी। अभी ये जितना यहाँ पर नोटिफिकेशन दिया गया इसको हम डाउनलोड करेंगे तो इसमें तो यही दिया है कि पुरानी लास्ट डेट, बट हम आपको नीचे दिखाएंगे तो यहाँ पर दिया गया है, ये आप देखोगे यहाँ पर लास्ट डेट अनाउंसमेंट 20 अप्रैल को हुई थी, लास्ट डेट इसका बढ़ाया गया है 30 जून 2023 तक अभी समय है। और एलिजिबल कैंडिडेट की लिस्ट आ जाएगी एग्ज़ाम के लिए 10 जुलाई को। अब इसमें सीट कितनी है वो देख लीजिए। सबसे पहले सीट ही देखिए आप, तो यहाँ पर वैदिक स्टडीज़ से 2 है, संस्कृत में 2 है और इंडियन पेंटिंग में 1 है, हिंदी में 1 है, इंग्लिश में 4 है, इंडियन फिलोसॉफी में 2 है, डायस्पोरा एंड माइग्रेशन में 2 है, हिस्ट्री में 4 है। इसका हमने ऑलरेडी वीडियो बनाया भी था पहले डिटेल्स में, और मर्ज करके वीडियो बना देते हैं। जो छोटा Application रहता है उसको किसी एक Application के साथ दो दो करके बना दिए थे। तो mode of selection online application आपको करना है। यहाँ पर आ, कहा जा रहा है कि फ़ीस जो है वो एमपी के S C S T P H candidate का 1200 है, अदर कैंडिडेट का 1500 है, फॉरेन स्टूडेंट का 2250 है, ट्यूशन फ़ी पर सेमेस्टर 18,000 रुपये है। यहाँ पर आपका जो Application फॉर्म है उसका लिंक यहाँ पर दिया गया, click here to the link and apply apply in the application form. Eligibility criteria वही हर जगह की तरह 55% मार्क्स आपका पीजी में होना चाहिए। यहाँ पर वही कैंडिडेट एग्जाम्प्ट होंगे जिनके पास फेलोशिप रहेगी एंड जो स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट हैं या एनआरआई हैं, फॉरेन हैं या किसी सर्विस में हैं, तो जो जिनको लाभ मिलता है वेटेज वो सब यहाँ पर सिर्फ फेलोशिप वाले ही एग्जाम्प्ट होंगे एंट्रेंस एग्जाम से, बाकी लोगों को देना होगा, इंटरव्यू सभी को देना होगा। तो ये छोटा सा Application फॉर्म इसे आप करना चाहो तो देख सकते हो। एंड दूसरा जो मेन Application फॉर्म है वो है आपका kumaon University, ये आपका नैनीताल में है, Uttarakhand state government university and NAAC से ए ग्रेड से अप्रूव्ड है। इस Application का, इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देंगे, यहाँ पर आइएगा आप, अप्लाई ऑनलाइन का लिंक है, अप्लाई कर सकते हो।
तो ये यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन का लिंक दिया गया है, आप नीचे अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करके कर लीजिएगा एंड हम आपको ब्रोश्योर दिखाते हैं। तो ये ब्रोश्योर कल अवेलेबल नहीं था, जिससे कि सारी डिटेल्स हमने आपको बताई नहीं थी। यहाँ पर जो डिस्क्लेमर है, उसके बाद आप नीचे यहाँ पर देखेंगे डेट्स वगैरह, तो यहाँ पर 12 जुलाई तक इसकी डेट है। 22 जून को स्टार्ट हुआ था, बट कल लिंक नहीं था, आज ये लिंक अवेलेबल हुआ है। एग्जामिनेशन इसका 23 जुलाई 2023 को होगा। एग्जामिनेशन का ड्यूरेशन 120 मिनट होगा, 2 घंटा, और सब कुछ एडमिट कार्ड पे आपको मिलेगा। एडमिट कार्ड आपका डाउनलोड होगा एक हफ्ते पहले एग्जाम से, ठीक है, kumaon University की वेबसाइट से। Application फ़ी इक्कीस सौ पचास रुपये है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में पचपन परसेंट मार्क्स आपका होना चाहिए पीजी में, और पाँच परसेंट की छूट S C S T O B C candidate को मिलेगी, ई डब्ल्यू एस को भी मिलेगी, एंड पी डब्ल्यू डी या फिर जो गवर्नमेंट का रेगुलेशन है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। एम फिल जो किया है वो भी यहाँ पर एक एलिजिबल हैं करने के लिए Application. यहाँ पर प्रोसीजर क्या रहेगा एडमिशन का, तो यहाँ पर एक रिसर्च डिग्री एंट्रेंस टेस्ट होगा, मतलब कि आर डी ई टी, और उसके बाद इंटरव्यू होगा। तो आर डी ई टी सभी को नहीं देना है, कुछ इसमें एग्जाम्प्ट होंगे, बट अप्लाई सभी को करना है, चाहे आप एग्जाम्प्ट हो चाहे ना हो। तो यहाँ पर जो रिसर्च डिग्री एंट्रेंस टेस्ट होगा, जैसे कि बताया हमने, सौ मार्क्स का, सौ objective type multiple choice question होंगे, दो घंटे का समय होगा, एक नंबर का एक क्वेश्चन होगा। यहाँ पर इनकरेक्ट आंसर के लिए कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। और इसमें जो है आपका पचास क्वेश्चन जो है वो Research Methodology से रहेगा, एंड पेपर टू पचास क्वेश्चन जो रहेगा वो सब्जेक्ट नॉलेज से रहेगा। दोनों 120 मिनट के, मतलब आधा आधा समय डिवाइड होगा, एक एक घंटा। इसमें सत्तर मार्क्स का वेटेज इस एंट्रेंस एग्जाम का रहेगा, तीस मार्क्स का वेटेज इंटरव्यू का दिया जाएगा, ठीक है। तो ये उसके बाद यहाँ पर क्वालिफाई जो एंट्रेंस एग्जाम करने का क्राइटेरिया है कि पचास परसेंट मार्क्स आपको लाना होगा तो क्वालिफाई माने जाएंगे। इसमें भी पाँच परसेंट की छूट S C S T, E W S, P H और सभी को जो रिजर्व कैटेगरी वाले हैं उनको दी जाएगी। कौन कौन एग्जेम्प्ट होगा, मतलब जो डायरेक्ट इंटरव्यू देंगे, तो जैसे कि कोई फेलोशिप है, जे आर एफ है नेट के साथ, या N F S C, N F O B C, N F S T, किसी भी प्रकार की फेलोशिप है, या जी पी ए टी वाले हैं या गेट वाले हैं, लेकिन फेलोशिप के साथ, ठीक है, गेट विद फेलोशिप। तो जिनके पास फेलोशिप है वो यहाँ पर आर डी ई टी देने से एग्जेम्प्ट होंगे, वो डायरेक्ट इंटरव्यू देंगे। और जिनका फेलोशिप अगर पहले से था और डेट एक्सपायर हो गया तो वो कंसीडर नहीं किया जाएगा। यहाँ पे इंटरव्यू सभी के लिए मैंडेटरी है। एग्ज़ाम का सेंटर यहाँ पर नैनीताल और हल्द्वानी में होगा, मतलब कि उत्तराखंड स्टेट में ही ये सेंटर है। एंट्रेंस एग्जाम का सिलेबस वेबसाइट पे है, ऐसा यहाँ पर कहा जा रहा है। और ये सीट है, बॉटनी में आठ सीट है, केमिस्ट्री में बीस है, कॉमर्स में सोलह सीट है, कंप्यूटर साइंस में दो है, ड्राइंग एंड पेंटिंग में तीन है, इकोनॉमिक्स में अठारह सीट है, एजुकेशन में दो है, इंग्लिश में पंद्रह सीट है, जियोलॉजी में दो है, हिंदी में बारह, हिस्ट्री में हिस्ट्री में सोलह सीट है, जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन में दो है, लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस में दो सीट, मैथमेटिक्स में चौदह, म्यूजिक में दो, फार्मास्यूटिकल साइंस में आठ, फिजिक्स में सोलह, पॉलिटिकल साइंस में पाँच, संस्कृत में सात, सोशियोलॉजी में ग्यारह, टूरिज्म में दो, जूलॉजी में बारह सीट। टोटल दो सौ तीन सीट यहाँ पर अवेलेबल हैं, ठीक है।
तो ये था इसका kumaon University का पूरा डिटेल्स। आप इस वेबसाइट पर आके ये डिटेल डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो ये डिटेल्स थी कुछ दो यूनिवर्सिटी की, उम्मीद है आपको पसंद आई होंगी। और इसके लिए अगर आपको और जानकारी चाहिए तो Telegram से भी जुड़ सकते हैं, कमेंट में पूछ सकते हैं, और पेपर का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, लेना हो तो ले सकते हैं। Thank you so much for watching.